हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन के पहले दो इंपॉर्टेंट वीडियोस ज़रूर इनको स्टडी कर लेना। दोनों वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक ऐसे कंपनी के बारे में जहाँ पे एक बहुत बड़ी हम लोग को ब्लॉक डील होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। ब्लॉक डील मतलब आपको पता है करोड़ों के शेयर्स यहाँ पे बाजार में बेचे जाते हैं एंड उसके बाद यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं यूजुअली उस स्टॉक में हम लोग को प्रेशर देखने को यहाँ पे मिल जाता है। जब इतना हेवी सेल ऑफ अगर आ सकता है सो डेफिनेटली उस स्टॉक में प्रेशर यहाँ पे बन सकता है। सबसे पहले मैं यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहूँगा, ये अभी तक कोई भी ऑफिशियली खबर सामने नहीं आई है। यस, ऑफिशियली मैं बात करूँ तो नहीं आई है। ये आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, ये फिलहाल खबर बाजार में हम लोगों को घूमते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। बट शायद से हम लोग कह सकते हैं कि कुछ खबरें हम लोगों को पहले ही अंदाज़ा दे देती है। जब बाजार में इतनी तेज़ी है, इस स्टॉक में हम लोग को प्रेशर भी देखने को मिला है। सो डेफिनेटली ये खबर आज नहीं तो कल सच भी साबित होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो जैसे मैंने कहा कि ऑफिशियली नहीं है तो शायद से कुछ बदलाव भी हो सकते हैं, कुछ चेंजेस भी हो सकते हैं। फिलहाल जिस का नाम यहाँ पे सामने आ रहा है जो कि इतनी बड़ी क्वांटिटी यहाँ पे बेच सकता है, 4.85% तक के शेयर्स वो यहाँ पे होल्ड करती है एंड लगभग 13 करोड़ से भी ज़्यादा, दोस्तों आप देख सकते हैं 13 करोड़ 8 लाख तीन हज़ार शेयर्स, इतने मतलब उससे भी ज़्यादा के शेयर्स ये इस कंपनी के पास है, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। एंड उस कंपनी का नाम अगर आप चाहो तो यहाँ पे देख सकते हो, सिल्वर व्यू पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट की अगर हम लोग बात करें, केवल एक ही ये कंपनी है जिसके पास ये 13 करोड़ के शेयर, 13 करोड़ शेयर्स मतलब रुपीस की बात नहीं हो रही दोस्तों, ये नंबर ऑफ शेयर्स है। मल्टीप्लाई करोगे इसको रुपीस की करंटली जो अमाउंट है तो मतलब एक करोड़ों की डील है हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं। बट जैसे मैंने कहा कि अभी तक ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं है तो इसलिए इसके ऊपर ब्लाइंडली भरोसा करना भी डिफिकल्ट हो सकता है। बट 4.85% तक के स्टेक होल्ड करते हैं एंड बताया जा रहा है कि ये पूरा का पूरा माल यहाँ पे क्या कर सकते हैं, बेच सकते हैं, राइट। सो हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे अच्छा खासा प्रेशर भी इस स्टॉक में बन सकता है। तो क्या ये खरीदने का एक मौका रहेगा? तो इसी से रिलेटेड बात भी यहाँ पे करनी है। पर दोस्तों उसके पहले एक ज़बरदस्त आपको यहाँ पे होमवर्क देना चाहूँगा। ज़रूर यहाँ पे इस कंपनी का नाम फिलहाल रिपोर्ट्स के जरिए सामने आ रहा है, ज़रूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता के बता देना कि इस कंपनी को एक और नाम से भी यहाँ पे जाना जाता है जो कि एक बहुत ही फेमस नाम है। अगर आप लोग ज़रूर सर्च करोगे तो आप लोगों को मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन में बता देना, ये थोड़ा सा ये भी एक चैलेंजिंग पार्ट है, ऐसा मैं यहाँ पे कह सकता हूँ। सो ज़रूर इस कंपनी का नाम फिलहाल यहाँ पे चल रहा है जो कि इतने बड़े शेयर्स होल्ड करते, 13 करोड़ के शेयर्स, मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो, अमाउंट की बात मैं नहीं कर रहा हूँ। सो एक कंपनी कौन सी है जो कि आज आप देख सकते हो दोस्तों, इतने ज़बरदस्त अच्छी तेज़ी में भी ये स्टॉक हम लोग को साढ़े तीन परसेंट से ज़्यादा प्रेशराइज देखने को मिल रहा था। एंड शुरुआत से ही ओपनिंग ही अगर आप लोग देखोगे यूजुअली हम लोगों को प्रेशर के साथ ही देखने को मिली थी एंड उसके बाद ये प्रेशर और भी हावी होते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। सो दोस्तों ये कंपनी है दोस्तों Indus tower. Yes, Indus tower की बात करें कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है, अस्सी हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप वाली कंपनी है। एंड क्या इंडस टावर में यहाँ पे इतना बड़ा सेल ऑफ होने वाला है, इसी के ऊपर अभी हर कोई यहाँ पे चर्चा कर रहा है। ये कंपनी बिल्कुल अभी हम लोग को यहाँ पे बाजार में यहाँ पे देखने की अगर हम लोग बात करें, परफॉर्मेंस तो पुराने टाइम से ही है, ये देख लेना, बट अभी फिलहाल ये कंपनी कुछ ज़्यादा ही पॉपुलर यहाँ पे चल रही थी। सो दोस्तों इंडस टावर की बात करें, अगर आप लोग ये देखोगे, ये देखिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज लिखा है, अगर आप एनएससी देखोगे तो आपको अभी अभी का चार्ट पैटर्न यहाँ पे मिल जाएगा। बहुत ही पॉपुलर खबरें भी हम लोगों ने यहाँ पे देखी थी एयरटेल से रिलेटेड भी। सो इंडस टावर यहाँ पे गिरावट होते हुए देखने को मिल सकते हैं, तो क्या ये बाइंग अपॉर्चुनिटी है, तो इसी से रिलेटेड हम लोग बात यहाँ पे करने वाले हैं। सबसे पहले इंडस टावर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये इसका maximum chart pattern, chart pattern ही देख लेना इस तरीके का है, ठीक है। ये तो पहली बात हो गई, चलो ठीक है, यहाँ पे हम लोग इसको छोड़ देते हैं। बहुत सारे लोग एनएससी पे चार्ट पैटर्न देखते हैं तो कंफ्यूज यहाँ पे हो जाते हैं, उनको लगता है कि चार्ट पैटर्न ऊपर है, चलो ठीक है। अभी हम लोग आ जाते हैं कुछ नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, जैसे कि कंपनी के रिजर्व्स। आप कंपनी के रिजर्व्स देख लेना, पहले फोर्टीन थाउजेंड करोड़, फिर फिफ्टीन थाउजेंड करोड़, अच्छी बात है, देन थर्टीन थाउजेंड करोड़ थोड़े से डाउन हो गए, कोई बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं कि ख़राब हो गए सडनली। देन ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ थोड़े से और down, then thirteen thousand crore. So company के फिलहाल से रिजर्व हम लोग को मतलब ठीक ही है, तेरह हज़ार करोड़ कोई ख़राब नहीं है, बट फ्लक्चुएटिंग मैनर में। देन आप देख सकते हैं कर्जे की बात करें, डेट फ्री कंपनी थी, अभी पंद्रह सौ करोड़ का कर्जा है, आप लोग बोल सकते हैं long term borrowing. Then short term borrowing देखेंगे तो लगभग साढ़े पाँच हज़ार करोड़ का कर्जा है। देन अगर हम लोग यहाँ पे नीचे आ जाते हैं कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, तो लगभग तेरह करोड़ की कैश है। सो Balance Sheet अगर देखा गया इतनी स्ट्रांग नज़र नहीं आ रही है, रिजर्व्स कंसिस्टेंट नहीं है, मतलब कंसिस्टेंटली बढ़ नहीं रही है। कर्जे की बात करें लॉन्ग टर्म बोरिंग तो वो भी पंद्रह सौ करोड़ अभी भी फ्रेश देखने को मिल रहा है, शॉर्ट टर्म बोरिंग भी है एंड कैश भी बहुत ही हम लोग को कम नज़र यहाँ पे आ रही है। सो Balance Sheet भी इतनी स्ट्रांग नहीं है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं दोस्तों तो कंपनी का पीएनएल ये देखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है। तो दो हज़ार सत्रह आप देख सकते हो यहाँ पे, दो हज़ार अठारह देख सकते हो, एक फ्लैट ही परफॉर्मेंस है। दो हज़ार उन्नीस में थोड़ा सा जंप, बीस में जंप एंड अभी इक्कीस में थोड़ा बहुत रिकवरी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो अभी तक तो कहानी चलो ठीक सब कुछ चल रहा था, ठीक है, पीएनएल भी थोड़ा बहुत हम लोग को ऐसा जंप करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट दोस्तों जैसे हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं Shareholding Pattern की ओर, सो दोस्तों कहानी पूरी तरीके से पलटती हुई देखने को मिलती है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो फिफ्टी थ्री परसेंट पहले SHARE यहाँ पे था, कोई भी गिरवी नहीं था। वो सारी चीज़ें हम लोग को एयरटेल से रिलेटेड, जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, भारती एयरटेल, इंफ्राटेल, ऐसे बहुत सारी हम लोगों ने खबरें यहाँ पे सुनी थी। उसके बाद आप लोग को देख लेना सिक्सटी नाइन परसेंट यहाँ पे है एंड उसमें से फोर्टी परसेंट दोस्तों यहाँ पे एक एक्टिविटी होती है, कॉर्पोरेट एक्शन हो चुकी थी, आप सभी लोगों को पता है, इससे रिलेटेड भी स्पेसिफिकली वीडियो यहाँ पे बनाया था। अभी फोर्टी परसेंट SHARE, सिक्सटी नाइन में से फोर्टी परसेंट यहाँ पे प्रमोटर के शेयर्स क्या है, गिरवी है एंड चालीस परसेंट तक गिरवी रखना ये बहुत ही डेंजरस बात यहाँ पे मुझे लगती है। इसका अर्थ है ना कि कंपनी खराबी हो गई, वो चाहे तो अपने शेयर्स को वापस क्या कर सकते, पे करके वापस यहाँ पे छुड़ा भी सकते हैं। बट फिलहाल कंपनी रिस्की पोजीशन में देखने को हम लोग को मिल रही है। फॉरेन इन्वेस्टर की बात करें तो फॉरेन इन्वेस्टर आप देख सकते हो चालीस परसेंट पहले थे, अभी छब्बीस परसेंट के आसपास देखने को मिल रहे हैं। डी की बात करें तो पहले चार परसेंट थे, अभी तो सिर्फ दो परसेंट के आसपास लगातार गिरावट है, आप लोग देख सकते हो। थोड़ा सा मैं प्रॉपरली इसको चार्ट पैटर्न एडजस्ट कर लेता हूँ, अभी ठीक रहेगा देखने के लिए। देन पब्लिक की बात करें तो पब्लिक भी देख लेना, ज़्यादा इसमें इंटरेस्टेड यहाँ पे नहीं है। चलो ठीक है, ऐसी कोई बात नहीं, बट प्रमोटर होल्डिंग जो है वो सबसे ज़्यादा डेंजरस नज़र आता है, जहाँ पे फोर्टी परसेंट क्या है शेयर्स गिरवी देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ये कुछ डेटा है दोस्तों जिसके चलते हम लोग कह सकते हैं इंडस टावर का ये जो SHARE है तेरह करोड़ SHARE यहाँ पे बेचे जा सकते हैं, राइट। बहुत बड़ा सौदा हो सकता है। एंड अगर ये गिर गया तो इसको बाय करना थोड़ा सा मुझे यहाँ पे रिस्की यहाँ पे लगता है। सो जिन भी लोगों ने इससे रिलेटेड सवाल पूछे थे, सो मैंने अपनी साइड से तो आप लोगों को जवाब यहाँ पे दे दिया है। Stock Market में इतने सारे स्टॉक्स अवेलेबल है, अननेसेसरली रिस्की स्टॉक, ऐसे रिस्की स्टॉक जहाँ पे बहुत बड़े बड़े क्वेश्चन मार्क है, खास करके प्रमोटर की Shareholding आप लोगों ने देख ली होगी, राइट। उसी के साथ साथ सबसे पहले तो चार्ट पैटर्न ही मतलब ऐसा जोश वाला चार्ट पैटर्न नज़र नहीं आ रहा है, ऐसे साइडवेज ही चार्ट पैटर्न है। अगर मैं शुरुआत से ही बात करूँ तो ऐसे स्टॉक में अगर गिरावट हो भी जाती है एंड अगर आप लोग पोजीशन यहाँ पे बनाते हो तो बहुत ज़्यादा मतलब आप लोगों को होल्डिंग भी यहाँ पे रखना पड़ सकता है, ऐसी भी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल सकती है। सो अगर टू बी फ्रैंक अगर मैं यहाँ पे बोल दूँ तो इस कंपनी में पोजीशन बनाना बहुत ही ज़्यादा रिस्की है, तो मैं तो इस स्टॉक को अवॉइड ही करूँगा। पहले भी ये कोई मेरे पोर्टफोलियो में तो यहाँ पे है नहीं, इतने अच्छे स्टॉक से जैसे मैंने आपको बताया मुझे तो चाहिए चार्ट पैटर्न एकदम कमाल का। जो कमाल का चार्ट पैटर्न रहेगा वो आप लोगों को आज नहीं तो कल कितना भी गिरे अच्छे रिटर्न्स यहाँ पे दे देता है, अगर उसका बिजनेस अच्छा चल रहा है, रिजल्ट अच्छे चल रहे हैं तो। तो इस कंपनी का चार्ट पैटर्न ही बहुत वीक नज़र यहाँ पे आ रहा है, राइट। अभी सारी चीज़ें वापस हम लोग को रिन्यू होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। सो डेफिनेटली हम लोग को देखना पड़ेगा कि कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा रहेगा, उसके बाद ही हम लोग डिसाइड करेंगे। सो ओवरऑल कंक्लूजन क्या है दोस्तों, कंक्लूजन ये कि कहना चाहूँगा कि अगर ये तेरह करोड़ SHARE यहाँ पे बेचे जाते हैं, जैसे मैंने कहा कि ऑफिशियल खबर नहीं, बट अगर बेचे जाते हैं सो डेफिनेटली यहाँ पे ये स्टॉक नीचे आ सकता है। तो इसमें मुझे कोई भी अपॉर्चुनिटी बाय यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है। ठीक है, ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स यहाँ पे गिरते हैं, जैसे कि एस बी आई कार्ड गिरा था, उसी के साथ साथ एस बी आई लाइफ गिरा था, उसी के साथ साथ आई सी आई सी आई जनरल इंश्योरेंस की अगर मैं बात करूँ, ये कुछ स्टॉक ऐसे हैं जहाँ पे हम लोग को इतने बड़े सौदे देखने को मिले थे। वहाँ पे कोई डरने की बात नहीं, क्योंकि वो फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स है। इस स्टॉक की बात करें तो फंडामेंटली वीक नजर आ रहा है, एंड खास करके Shareholding Pattern में प्रमोटर के चालीस परसेंट से ज़्यादा के शेयर्स गिरवी रखे हुए। सो ये pattern investment, long term investment के लिए बिल्कुल भी ठीक नज़र नहीं आ रहा है। दोस्तों ऐसे वीडियो बनाने का मकसद ये ही होता है कि हम लोग कौन से स्टॉक खरीदने चाहिए इसकी तो स्टडी करते हैं, बट कौन से स्टॉक अवॉइड भी करने चाहिए ये भी उस उतना ही, या फिर मुझे लग, ऐसा लगता है कि उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है। सो इसलिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट था, इसलिए आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिया है। अगेन कह रहा हूँ, ऑफिशियल खबर आएगी नहीं आएगी वो बाद में देखेंगे, एंड जो भी आपको सही डिसीजन लगता है आप अपने हिसाब से यहाँ पे ले सकते हो। बट मैं अपने हिसाब से आप लोगों को सारी चीज़ें बता चुका हूँ कि यहाँ पे मेरी कोई पोजीशन नहीं है, एंड अगर ये अगर ये नीचे भी आ जाता है फिर भी मैं कोई भी पोजीशन यहाँ पे नहीं बनाऊंगा।
स्टॉक कितना भी भागे, आप सभी लोगों को पता है तेज़ी में कोई भी स्टॉक कितना भी भागता है, असली मेन चीज़ क्या होती है, जब करेक्शन आ जाए, नीचे गिर जाए तो वो वापस खड़ा होना चाहिए स्टॉक। अगर वो खड़ा नहीं रहेगा तो फिर बात ही खत्म हो गई एंड सिर्फ फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर्स ही वापस कम बैक करते हैं, तो इसलिए अच्छे स्टॉक में हम लोगों को रहना होता है। सो कंपनी के नंबर देख लेना अगर आप लोग फिर भी इंटरेस्टेड हो तो, एंड उसके बाद आप लोग चाहो तो डिसीजन ले सकते हो। सो आशा करता हूँ जितनी भी बातें थी वो आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।